हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? This is your YouTube channel market mover और यहाँ पे मिलते हैं आपको क्वालिटी वाले स्टॉक्स की डिटेल। और इस वीडियो पे मैं आपके पास लाया हूँ एक ऐसी स्टॉक जो भारत की नंबर वन कंपनी और डेट फ्री हो चुकी कंपनी। अब कंपनी में आएगा एक बेहतरीन रैली जिसका एंजॉय अगर आपको करना है आने वाले 10 सालों में तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। देखिए एक्चुअली में मैंने पहले भी कहा था कि स्टॉक को इसके प्राइस से आ, बिल्कुल भी सेलेक्ट नहीं कीजिएगा। सत्रह सौ अट्ठारह सौ रुपये के स्टॉक को आप छोड़ देते हैं और सात रुपये आठ रुपये के स्टॉक पे आप बनने की कोशिश करते हैं। देखिए कैसी मोमेंटम आई इस स्टॉक में और ये तो आने वाले टाइम का हीरो बन सकता है क्योंकि स्टॉक और मैनेजमेंट और कंपनी सब में है दम। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के बारे में। रिलायंस इंडस्ट्री एक कॉन्ग्लोमेरेट कंपनी है जो एक ही बैनर के तले रिटेल, डिजिटल, रिफाइनिंग, पेट्रोकेमिकल और न जाने कितने कामों को अंजाम देगी आने वाले टाइम में, आपको खुद भी पता नहीं है। और इतने इफ़ेक्टिवली काम करते हैं कि सारा चीज़ नज़र आता है। देखिए, मैंने इससे पहले वाले वीडियो पे और इससे बहुत सारी वीडियो रिलायंस इंडस्ट्री पे कवर किया है, जिसमें आपको बताया है कि आने वाला जो पाँच से दस साल है वो इस कंपनी में आपको बहुत कुछ देखने को मिल सकता है। अगर आपने हमारी बातों को सुनते हुए स्टॉक पे बहुत पहले ही बना होगा, चौदह सौ रुपये से, इवन इससे पहले भी बहुत सारी कवरेज हुई है, बट चौदह सौ रुपये से मैं इस स्टॉक को आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। सोलह सौ रुपये पे फिर से एक बार डिस्कशन किया था और मैंने कहा था कि सोलह सौ पे अगर ये स्टॉक ऊपर जाके टिकता है एक से दो दिनों तक, इस स्टॉक पे बहुत भयंकर तेज़ी आएगी और इस स्टॉक को अट्ठारह सौ रुपये तक ले जाएगी, सत्रह अट्ठारह सौ तक। तो आपने देखा होगा फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन में इस स्टॉक ने लगभग अट्ठारह सौ रुपये का हाई बना दिया है, सेवनटीन हंड्रेड एट्टी एट रुपीज़, मतलब सत्रह सौ अट्ठासी रुपया तो अट्ठारह सौ के आसपास में। अभी स्टॉक में क्या करना चाहिए, तो मुझे तो ऐसा लगता है कि हर, हर टाइम फ्रेम पे इस स्टॉक पे एस आई पी कीजिए और आने वाले टाइम के लिए ऐसे स्टॉक पे अगर आप नहीं छोड़ेंगे तो कैसे स्टॉक को छोड़िएगा। कंपनी डेट फ्री हो चुकी है, ऐसा स्टेटमेंट दिया है कंपनी ने और वो कॉपी मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। बाकी बिजनेस मॉडल और फंडामेंटल्स तो आप देख ही रहे होंगे। देख रहे हैं ग्यारह लाख पचास हज़ार करोड़ की मार्केट कैप के साथ इंडिया की सबसे एक नंबर पे चल रही है और फिर से मुकेश अंबानी जी पूरे वर्ल्ड पे दस नंबर रैंक पे पहुंच चुके हैं रिचेस्ट पर्सन पे। सब कुछ ठीक है, कंपनी का डेट स्ट्रक्चर थोड़ा सा वीक था, ये इन्होंने डेट फ्री कर दिया है, कर देंगे सारी फॉर्मेलिटीज़ होने के बाद ये आपको जीरो जीरो नज़र आएगा। अभी मैं आपको एक कॉपी आपके साथ शेयर करता हूँ जिसमें सारी डिटेल्स मौजूद है, तो वीडियो पे बने रहें।
तो देखिए अभी हम लोग कॉपी पे आ चुके हैं। देखिए रिलायंस इंडस्ट्री ने 19 तारीख को, 19 जून को ये कॉपी BSE और NSE दोनों ही एक्सचेंजेस को सबमिट की है और दोनों एक्सचेंजेस पे ट्रेडिंग होती है तो दोनों को सबमिट करना ज़रूरी है। देख लीजिए, with attach a copy media released issue by the company title Reliance rise over 160, मतलब एक लाख अड़सठ हज़ार आठ सौ अट्ठारह करोड़ रुपए जुटाई है 58 डेज में। ये है कंपनी का परफॉर्मेंस। और वैसे ऐसे कंपनी नहीं आई है इसके पास इन्वेस्टमेंट करने के लिए, दुनिया की दिग्गज कंपनियाँ इस पर्टिकुलर रिलायंस जियो के पास में आई है इन्वेस्टमेंट के तौर पर। देखिए कॉपी में यहाँ पे नीचे इतनी जो पैसे आए हैं कहाँ कहाँ से आए हैं सारी चीज़ें यहाँ पे डिस्कस की गई है। देखिए ग्लोबल टेक इन्वेस्टर्स जो आए हैं वो एक लाख पंद्रह हज़ार छः सौ तिरानवे करोड़ की रुपीस में इन पे निवेश किया है और राइट इशू से सिर्फ 53,000 करोड़ रुपया इनके पास आया है। यहाँ पे देखिए सारी चीज़ें बताई गई है कि क्या हुआ है। देखिए यहाँ पे दिया गया है सारी चीज़ें। कोविड नाइन्टीन का आपको पता है कि जो प्रॉब्लम चल रही थी, इस बीच में इन्होंने इतनी सारी डील की है। Both of these are also यहाँ पे Indian corporate history and have set a new benchmark. This is even more remarkable and this was achieved amidst a global lockdown caused by the COVID-19 pandemic. ये ऐसे समय पे किया गया है कि ये एक बेंचमार्क होना चाहिए, मतलब रिमार्केबल काम हुआ है ऐसा इनका मानना है। और आपको भी लगेगा कि सोच के देखिए जब सारी इंडस्ट्री बंद तब इन इस कंपनी के पास बड़े-बड़े डील्स हो रहे थे। ठीक है, यहाँ पे देखिए one lakh sixty one thousand crore thirty first March में था इनका debt. With this investment Reliance has become a net debt free company. Debt free हो चुकी है, डेट फ्री हुई है। कंपनी के पास कौन-कौन से आए investor, Facebook, Silver Lake Partners, कितना कितना इन्वेस्टमेंट हुआ है, कितने परसेंट की हिस्सेदारी हुई है, सारी डिटेल्स मौजूद एक एक करके आप देख लीजिए। एक दो तीसरे नंबर पे विस्टा इक्विटी पार्टनर्स 2.3% के साथ, जनरल एटलांटिका 1.3%, K K R, Mubadala, Silver Lake Partners additional investment second time आके फिर से इन्वेस्ट की 0.93%, Abu Dhabi investment authority 1.6%, TPG और वगैरह। देखिए यहाँ पे तीन चार कंपनियाँ नज़र आ रही है। और जब राइट इशू के प्राइस को निकाल दिया जाएगा, सॉरी ऐड कर दिया जाएगा, तो ये प्राइस इतना खड़ा होगा। तो यही है इस कंपनी का लेटेस्ट खबर। और आप इस चीज़ को आ, समझ लीजिए कि कंपनी डेट फ्री होने से क्या फ़ायदा हुआ, ये आपको मैं अभी यहाँ पे बताऊंगा। यहाँ पे देखिए, expressing the gratifications at this achievement Shri Mukesh Ambani stated today I am both Delighted and humble to announce that we have fulfilled our permissions to the stakeholders share holders by making Reliance net debt free much before original schedules. देखिए 31 मार्च 2021 को इन्होंने वादा किया था, बट उससे बहुत ही पहले इन्होंने रिलायंस इंडस्ट्री को डेट फ्री घोषित कर दिया है। सारी चीज़ें जब डेट चुका दिया जाएगा बैंकों को तो आपको फिर आपको जहाँ भी अपडेट देखिएगा आपको वो ज़ीरो नज़र आएगा। देखिए ये यहाँ पे इनका भी भी डेट नज़र आ रहा, तो ये सारी चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी जब पेपर वर्क हो जाएगा, जो पैसे लिए गए हैं चुकता कर दिए जाएंगे, वो ज़ीरो होगा। इससे इनको फ़ायदा क्या होगा, तो देखिए फ़ायदा तो ज़बरदस्त होगा। यहाँ पे देख लीजिए कंपनी इंटरेस्ट कितना पे कर रही थी, छः हज़ार करोड़ की ये क्या कर रही थी, इंटरेस्ट पे कर रही थी कंपनी। अब ये छः हज़ार रुपया इनके पास आएगा और आप समझ के देखिए कि इनको कितना प्रॉफिट होगा। आप देख लीजिए ग्यारह हज़ार करोड़ की इन्होंने प्रॉफिट की थी दिसंबर क्वार्टर दो हज़ार उन्नीस को, और अगर ये पाँच हज़ार करोड़ इनको नहीं देना पड़ता तो इनको सोलह हज़ार करोड़ की प्रॉफिट होती। तो आप सोच के देखिए कि कितना प्रॉफिट मार्जिन बढ़ेगा। जब नेट प्रॉफिट में इजाफा आएगा तो ईपीएस बढ़ेगा और ईपीएस बढ़ने से प्राइस का बढ़ना तय है। स्टॉक को हर गिरावट में देखिए, और क्या कहूँगा, इससे बेहतरीन कंपनी और किसी को अभी आप नहीं बोल सकते हैं। देखिए फ्यूचर कुछ भी हो सकता है, किसी चीज़ की कोई गारंटी तो नहीं है स्टॉक मार्केट में, लेकिन जो एक्चुअली में नज़र आ रहा उस चीज़ को तो हम लोग झुटला नहीं सकते हैं और उसे इग्नोर नहीं कर सकते हैं। इसीलिए रिलायंस इंडस्ट्री अब भी आने वाले टाइम का एकदम एकदम हीरो बनने का पूरा काम कर रहा है और वो नज़र भी आ रहा। तो मेरा मानना यही है, मैं अपने पर्सनल ओपिनियन आपको शेयर कर रहा हूँ, बाकी आप तो इन्वेस्ट करने से पहले ज़रूर एक बार सोचिएगा और अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से ज़रूर सलाह लीजिएगा। रिलायंस इंडस्ट्री आने वाले टाइम का बहुत बड़ा एक, एक स्टॉक, बहुत बड़ा स्टॉक बनने वाला है, ऐसा मेरा मानना है। मैं गलत भी हो सकता हूँ, लेकिन रिलायंस इंडस्ट्री को ज़रूर देखिए। तो ये एक खबर थी जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता था। अगर अच्छा लगा होगा तो ज़रूर एक बार लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे। रिलायंस इंडस्ट्री का एक बहुत बड़ी खबर आई है, रिलायंस इंडस्ट्री कुछ कंपनियों को खरीद रही है। सोच रही है रिलायंस इंडस्ट्री को ग्लोबल कंपनीज खरीद रही है और रिलायंस इंडस्ट्री इंडिया की कुछ कंपनियों को बोली लगाने के लिए आगे आई है। तो वो कौन सी कंपनी अगर आप जानना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन पे ज़रूर कमेंट कीजिएगा। अगर कमेंट्स ज़्यादा आएंगे तो मैं वीडियो ज़रूर इस पे बनाऊंगा। हो सकता है आपको कल उन सभी स्टॉक्स पे बहुत ज़्यादा तेज़ी देखने को मिले। तो कौन सा वो स्टॉक, क्या है उनके फंडामेंटल्स, क्या उस पर बनना चाहिए, सारी चीज़ें जानने के लिए कमेंट सेक्शन पे एक बार कमेंट कीजिए, मैं आपको ज़रूर वीडियो प्रोवाइड करवाऊंगा। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे, तो तब तक के लिए थैंक यू.